ले मशाले चल पड़े हैं लोग मेरे गाउ के अब अंदेरा जीत लेंगे लोग मेरे गाउ के ले मशाले चल पड़े हैं लोग मेरे गाउ के अब अंदेरा जीत लेंगे लोग मेरे गाउ के ले मशाले चल पड़े हैं कह रही है जो पड़ी और पूछते हैं के तबी कब तलक लुटते रहेंगे लोग मेरे गाउ के ले मशाले चल पड़े हैं बिन लड़े कुछ भी आहां मिलता नहीं ये जान कर अब लड़ाई लड़ रहे हैं लोग मेरे गाउ के ले मशाले चल पड़े हैं लोग मेरे गाउ के अब अनेरा जीत लेंगे लोग मेरे गाउ के ले मशाले चल पड़े हैं ले मशाले चल पड़े हैं जोदी तो रे डाक्ष ने क्यो नाशी तो बे एकला चलो रे जोदी तो रे डाक्ष ने क्यो नाशी तो बे एकला चलो रे जोदी तो रे डाक्ष ने क्यो नाशी तो बे एकला चलो रे जोदी क्यो को थाना कोई ओरे ओरे ओड़े ओगा क्यो को थाना कोई जोडिशोबाए दाके मुख फिराए शोबाए कोरे भॉय तोबे पुरान खोले तोई मुख फुटे तो मोनेर ञथा एकला बोलोरे हो तोई मुख फुटे तो मोनेर को था एकला बोलो रे जोदितोरे डाक्षने क्यों आचे तो बे एकला चलो रे जोडी तोर राक्ष ने क्यो नाशे तो बे एकला चलो रे गाउं छोडब नहीं, जंगल छोडब नहीं, माई माटी छोडब नहीं, लडाई छोडब नहीं जाले कावुं पोए, नाटु वडियुं पोए, उमरवुं मेंदि किनरुं कोणत्ति यायुं पोए स्मरणगल्कु तीकोलुत्ती बलिकुडीर साक्षियाई, वरिगयाई, समरशत्त्ती दारै आई सगाकले स्मरणगल्कु तीकोलुत्ती बलिकुडीर साक्षियाई, वरिगयाई, समरशत्त्ती दारै आई सगाकले पुरुदी वीण मन्निल निन्नु यन्ने डीच्चु कोंडिदा, कुरुदी मालचार्तिडुवान, पुरिय संध्य पिन्नेयुं पुरुदी वीण मन्ने निन्नु यन्ने डीच्चु कोंडिदा, कुरुदी मालचार्तिडुवान, पुदिय संध्य पिन्नेयुं लाल सलाम, लाल सलाम, सखाकले, लाल सलाम, कणुमरं ये रिच्चु कोंड रेक्त शाक्षिकल्ड, कुरुदी वीण, कुरुद्धु वन्न, कुंगु मार्कुरंगले, चुरु निनम, निरम, कोडुद्ध, पड़निलंगलिल, पडुद्ध, कोडिमरंगले, तुडिक्यु लाल सलाम लाल सलाम सखाकले लाल सलाम तू जिनदा है तू जिन्दगी कि चेत पर यकीन कर अगर कहीं है सवर्ग तो उतारला जमीन पर तू जिन्दा है निंजिले कनल तेलिच्चु तेडु नम्मल जीविदं स्वर्गमिन दुंड दिंगिल भूमिल पिरकडं सखा कले ये गंके और चार दिन सितंके और चार दिन ये दिन भी जाएगे गुजर गुजर गए हजार दिन अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला जमीन पर तु जिन्द है एर इल्ल संगडत्ति नणन नन्य नालु गण इवयो लिन्य पोईडु मद्धी दुरु नाल पोले युम इकरिन्य तोटवुम उरिकल पूकल छूडुवान स्वर्गमेन अगुंड दिन्गिल भूमी इल्ल पिरकनम सगा कले तो गंडा एकु जिन्दगी की चीत पर ये इनकल अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला जमीन पर तु जिन्द है मेंजीले कनल तेलिच्चु नेडु नम्म जीविदं स्वर्गमेन अगुंड देंगिल भूमी इल्ल पिरकनम सगा कले मरिकान अंगल कु मनसिल्ला परयान अंगल कु मनसिल्ला मुदला लित्त में वाशी समें इनी मुट्टु मड़कान मनसिल्ला मरिकान अंगल कु मनसिल्ला करयान अंगल कु मनसिल्ला मुदला लित्त में वाशी समें इनी मुट्टु मड़कान मनसिल्ला मरना हमें कभी ना है आसू कभी न गिरना है इन पूंज पती फासी वादी के आगे कभी न जुखना है मरना हमें कभी ना है आसू कभी न गिरना है इन पूंज पती फासी वादी के आगे कभी न जुखना है हम देखेंगे हम देखेंगे हम देखेंगे लाजिम है के हम भी देखेंगे हम देखेंगे वो दिनки जिसका गदा है हम देखेंगे जो लोहे अजर पहले का है हम देखेंगे जब जुल्मों सितनंखे को हे गरार, को हे गरार, रूई की तरह उड़ जाएंगे, उड़ जाएंगे, हम बैकूमु के पाओ तले, पाओ तले, ये दर्ती, दर्डडड़ दर्केगे, दर्केगे, और एले आतम की से रुपती, जब बिचली, कडड़ कड़ कर तकेगे, हम देखेंगे, हम देखेंगे, law is opened से हम धी देखेंगे, हम देखेंगे, हम देखेंगे, हम देखेंगे Thank you, Jenshanskriti. Now there is another organization representing the Bengalis who are living in Delhi. I request the Bangla Munch to come and perform a few songs here. How is this? झाल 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 हलो उपस्तित कॉम्रेट्स और ओरनिबल गेस्स आप सभी का क्रांतिकारी अभिन्हंदन करते हुए हम बांगला मंच के साथ ही अब आपके सामने अपना गाना पेश करेंगे उम्मीद है आप सबका साथ मिलेगा झाल हाँ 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 खुशीयो के गी छोटे छोटे सक्पनों के गी आओ गाए मिल के हम अपने उम्मीदो के गी खुशियों केगी, छोटे छोटे सपनों केगी, आओ गाये मिलके, हम अपनी उम्मी दो केगी ग्वानताना मेरा, ग्वाहिरा ग्वानताना मेरा, ग्वानताना मेरा युशियों केगी, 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 युशियों केगी वाहिरा गौंतानामेरा I'm just a man from the islands Born in the shade of the palm tree I'm just a man from the islands Born in the shade of the palm tree It's fair to tell of my longings And leave my stories behind me गौंतानामेरा वाहिरा गौंतानामेरा गौंतानामेरा वाहिरा गौंतानामेरा पाम्गा छेगेरा आहारे पाम्गा छेगेरा पाम्गा छेगेरा लुभुश्किंपा दिल्पा ओहो पाम्गा छेगेरा आहारे पाम्गा छेगेरा पामगा चे गेरा रुपोशी क्यूबा क्यूबा मास ग्वान्ताना मेरा ग्वान्ताना मेरा ग्वान्ताना मेरा ग्वाहिरा ग्वान्ताना मेरा दुन्या के हर्भू के इंसाता चाता हूँ दर्द मैं मार्तना दुन्या के हर्भू के इंसाता दद्ध तो है मेरा अपना मुझे पहाडों के जल पि लगे समंदर से में प्यारे वानताना मेरा वाईरा वानताना मेरा वानताना मेरा वाईरा वानताना मेरा And we will go for tomorrow My words are spoken sincerely And rigged with hope for tomorrow I speak my life and its promise I know its joy and its sorrow Guantanamera, Guajira Guantanamera Guantanamera, Guajira Guantanamera Paganga chhe ghera, Maharaj Paganga chhe ghera Paganga chhe ghera, nipa chhye ghera Paganga chhe ghera, Guantanamera Guantanamera, Guajira Guantanamera उशियों केगी, छोटे छोटे सपनों केगी, आओ गाए मिलके, हम अपनी उम्मीदों केगी धन्यवाद साथियों, इंकलाब जिन्दाबाद Thank you. Thank you. Now the last batch of cultural performances will be by Parcham, Karjal Ghosh, and others from Parcham, and together with Janam, which is now 50 years old. Janam and Parcham together will be performing this set of songs. झालिना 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 सातिों आज इस स्वागत समारों में जन नाटे मंच और पर्चम के साथी गीतों के जरिये कॉमरेड अलेडा गुवेरा को क्रांतिकारी सलाम पेश करेंगे हमारा पहला गीत वियतनाम संघर्ष के दौरान लिखे गए मशूर गीत ब्लोइंग इन दे विंड से प्रेरित है ये गीत 1963 में मशूर गीतकार और बॉब दिलन ने लिखा और गाया इसके बाद दो चोटे चोटे गीत जो की आजादी के आंदोलन के दौर में 1940 के दशक में इप्ता दौरा लिखे गए और गाये गए जो गीत आज भी हमारे संघर्षों के लिए प्रेड़ना और उर्जा देते हैं तो इसी के साथ हम पेश कर रहे हैं अपना पहला गीत ब्लोइंग इन दो विंड सुनी राहों में कोई कब तक चले इससे पहले की इंसाबों कहलाए कितने साबर कोई फाक्ता उड़े इससे पहले की वो चैन पाए और कितने धरों को उजरना होगा इससे पहले की अमन आने पाए हवाओं में यारों जवाब मिलेगा हवाओं में यारों जवाब मिलेगा कब तक आखिर कोई परवत दिखे इससे पहले की वो धूल में मिल जाए कितने युगों तक कोई इनसा जीए इससे पहले की वो आजादी चाहे और कब तक आखिर कोई मूँ फेर कर सच से कामन बचाए हवाओं में यारों जवाब मिलेगा हवाओं में यारू जवार मिलेगा जंग खौ रोके जिलमते तले रोए इनसान देखो जरा तबाही मची है घर घर में आज आखे अपनी खोलो जरा और कितनी लाशों के बाजार लगे इससे पहले की जागे धरा संधर्ष है ये आमन के लिए इसमें ही जवाब मिलेगा संधर्ष है ये आमन के लिए इसमें ही जवाब मिलेगा साथियो एक छोटा सा हिस्सा कमरेच चे गुएवरा के बाशर से पढ़ूंगी excerpt from a speech by Che Guevara to the sugar workers of Santa Clara in 1961 that is why we cannot take one backward step because the first time we retreat a step would mean the beginning of a long chain for us two and would end up the same way as with all the false leaders and all the peoples who at a particular moment of history did not measure up to the task of withstanding the drive of the empire that is why that is why we must move forward striking out tirelessly against imperialism from all over the world we have to learn the lessons which events afford imperialism must be struck on the snout once and again and then again and so imperialism must be struck on the on the snout once and again and then again in an infinite succession of blows and counter blows that is the only way people can win their real independence never a step backward never a moment of weakness oh oh अब मचल उठा है दर्याहा और सर पर गिरीव दर्याहा उन्चा से पबर डोले जन्चा की बजीह सुर्या नई आपार लगा अब मचल उठा है दर्याहा और सर पर गिरीव दर्याहा उन्चा से पबर डोले जन्चा की बजीबा सुर्या नई आपार लगा भवर हजारों गहरी धारा गहरी धारा हंजिल का है दूर किनारा आरे हे भटत न जाना काली रात थे वैया नई आपार लगा अब मचल उठा है दर्याहा और सर पर गिरीव दर्याहा उन्चा से पबर डोले जन्चा की बजीबा सुर्या नई आपार लगा निर्बल चपू डरना कैसा दरना कैसा तन में घम हो तो गम कैसा आरे हे उम्मीदों के पाल लगा खे वैया नई आपार लगा अब मचल उठा है दर्याहा और सर पर गिरीव दर्याहा उन्चा से पबर डोले जन्चा की बजीबा सुर्या नई आपार लगा आहा नई आपार लगा सुभा सुहानी तुझे पुकारे तुझे पुकारे साहिल तेरी राह निहारे राह निहारे सुभा सुहानी तुझे पुकारे साहिल तेरी राह निहारे आरे हे सपने सुहाने सच होंगे खे वैया नई आपार लगा अब मचल उठा है दर्याहा और सर पर गिरीव दर्याहा उन्चा सिपवन डोले जन्झा की बजीब सुर्या नईया पार लगा आहा नईया पार लगा ओ है यहा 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 झालती तरच from a 1965 letter by Commrade Če to the Uruguayan weekly Marcha titled the Cuban revolution. We socialists are freer because we are more fulfilled. We are more fulfilled because we are freer. The skeleton of our complete freedom is already formed. The flesh and the clothing are lacking. रहे लेजागे, ए अजायाहन एकित्र नाय बतल पाना हो या है फीजाडने फेनन ऊंग लगवmer प्ना क्रीफ और स्क्रीफ़ माले और शालभी ले बतल प्सक्रीव गधिजार, जे घुकार जबतल पन्हाओर, टेवर Зबूंग माल खालत कैंटड फस्यां we, ourselves. we will forge ourselves in daily action, creating a new man and new woman with a new technology. individuals play a role in mobilizing and leading the masses, insofar as they embody the highest virtues and aspirations of the people. and do not wander from the path. clearing the way is the vanguard group, the best among the good, प्रोट प्रोटी संसार जागारे जागारे जागा सारा संसार प्रोटी की रन लाल खुलता है पूरब का द्वार जागारे जागारे जागा सारा संसार अंगडाई लेती है धरती उठी है सदियों की ठुकराई मिट्टी उठी है तूटे हो तूटे गुलामी के बंधन हजार जागारे जागारे जागा सारा संसार आया जमाना हो अपना जमाना किसमत का ये रोना गाना पुराना आया जमाना हो अपना जमाना किसमत का ये रोना गाना पुराना आया जमाना हो अपना जमाना किसमत का ये रोना गाना पुराना बदलेंगे हम अपने जीवन की नदिया की दार जागारे जागारे जागा सारा संसार हर भूका कहता है यू ना मरूंगा मैं चल के मालिक को नंगा करूंगा हर भूका कहता है यू ना मरूंगा जागारे जागारे जागा सारा संसार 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 शुक्रिया झाल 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 on behalf of the National Committee for Solidarity with Cuba we welcome you all to this public reception organized on the occasion of the visit of Aleida Guevara and Estefania Guevara the National Committee for Solidarity with Cuba has invited them and for these 15-20 days they have been traveling around the country they have taken part in various programs in Kerala, Tamil Nadu Bengaluru, Kolkata, Hyderabad, Vijayawada and this is the last program that they are going to have in India on this visit and day after tomorrow they will be flying back to Havana so now on this occasion we have a wide representation of the political forces in our country intellectuals, artists and eminent personalities who are present in this hall but due to the paucity of time we would not be able to ensure that all of them come over here and express their solidarity with Cuba but we have a few guests who we would like to have them on the dais and on behalf of the entire country we would wish that they represent and present here the views of our country here so I now request Comrade M.A. Baby the convener of National Committee for Solidarity with Cuba to come over to the dais Aliza Guera now I request you to come over to the dais and Estefania Guera on to the dais Professor Sonia Gupta she will be translating the speeches here she herself was a student activist and a professor and a teacher's activist Comrade Sitara Mechuri General Secretary of the Communist Party of India Marxist Comrade D. Raja General Secretary of the Communist Party of India Comrade Dipankar Bhattacharya General Secretary of the Communist Party of India Marxist-Lenlist Liberation and I take the liberty to call Comrade Manojah Member of Parliament and of Leader of the RJD to come over to the dais Siddharth Vardarajan the editor of Vyre is expected shortly he will be joining us very shortly so whenever he comes we will invite him on to the dais Professor Nandita Narayan the former president of Duta she will also join us on the dais whenever she comes over here so before we start the program on behalf of the student all the students organizations I request Comrade Ayshi Ghosh the president of the JNUSU to come over to the dais and hand over the bokeh welcoming Alayda Guvera on the on the ब्रच्चिटार प्रच्टबड़ुटी करें जुनियूचूचूचूच नुनियूबूचूचिक अच्छिटी करने जि रखेट दिए झाले जिए जाया है। on behalf of the teaching community I request retired professor and former head of the Department of Roman and Germanic studies in the Delhi University professor Viva Maurya to hand over the bokeh to professor Estefania Guera I request comrade Dinesh Varshney secretary of the Communist Party of India to come out to the dais comrade KM Tiwari secretary of the Communist Party of India Marxist Delhi Committee to come out to the dais comrade Ravi Rai secretary of the Communist Party of India Marxist-Leninist Liberation to come out to the dais comrade Dharmendra Kumar forward block to come out to the dais comrade Birju Naik of the Communist Party of India to come out to the dais now he is the ambassador of Cuba to India but more than that he is also an Indian among us who carries our message of solidarity to Cuba I request ambassador his excellency Alejandro Semancas to come out to the dais there are two more uh requests I have to make before I give a hand out uh the mic to comrade जोparable जाहने साल पैल को एक रहेंट कि इसका है कि झाल जाहने, de कुछ के तं सम मंवाद को सहीत sujet and खलना다면 type फिवर्य और कि थे सी वछ नहां को शॐस्वाद वडिली एडिव बिल्सि ओडικे टे ज़के ङopa क्या थैरल भूल प्रविजल दो जो प्राइब प्राइब जिलिम्हों अख्या प्राइब कि महां प्रडर्स है झाल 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 कोकि झाल नहीं है, appreciate, हम दो कि अप्यार कि यह चप्राइब ठाची जायर किवो पन। और चालिप वीडिक वीटली की इंडियारे subscribe! को और किया व्सक्राइब कर सकत्राइब क्या झाय कर देट हारा किया और इस पर्षब कर सыхवार सक्राइब कर दूम हो चाइब क्या झाय कर दो करने अपनों हम आप करने समय में 20 एंड ल ऑन फिर्टेस्टी इली डिली यज वर 33 मिलिए फीडिश फ्टलाष यज फ्ट घंड फब गुब अन फ्र फ्ट पोपलिशन देली फिज इस 11 मिलिए but when we hear Cuba we know that this country with 11 million or 1 crore 11 lakh as per the term which is more understandable to us these people they stand up against the most powerful military machine of the world United States of America America thinks that it is a super power and many describe America American imperialism as a superpower let us say American imperialism let us call a spade spirit now among some writers and commentators imperialism is a dirty word but we Indians know we had to fight hundreds of years against colonialism and against imperialism nobody teaches the dangers of imperialism and today the world is faced with the very very ominous threat from imperialism led by US imperialism and they think they are the superpower they claim but we know the 11 million courageous of people of Cuba they are a superior power than the American imperial super power that is why we extend our solidarity with Cuba during our student days it was Vietnam which used to inspire us many of you remember a slogan of those days when Vietnam was fighting against US imperialism in 1954 they defeated French imperialism in the NBN food that America took over they fought American imperialism also then we used to shout a slogan Amaranam to Maranam Vietnam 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 today we shout the slogan that your name my name Cuba Cuba today we speakers on behalf of the organizers we apologize to you that we had to find we could not find a larger place to accommodate all of you so comrades are fighting some difficulty but please bear with us today due to the fact that many important people are there to speak and Dr. Aleda has to attend another program in the evening in the embassy each of us are advised to have some self-restraint I am reminding myself because when we start speaking about Cuba especially Comrade Raja and me because we visited Cuba four decades ago 1978 in the youth festival most likely Raja would definitely speak about that government in the city here who was part of the delegation only few of us are present here who participated in the 1978 International Youth Student Festival but the slogan of the International Youth Festival still rings in our memory for anti-imperialist solidarity peace and friendship that's the organ is still relevant now the latest I I do a fast forward from 1978 that time something which most inspired us while being in Cuba was in the very beautiful beaches of Cuba we were taken and there were hundreds of African Cubans when they say so I hope you would understand African Cubans are having black skin for understanding I say so when we were communicating with them when we asked the youth what did revolution give you they told us the African Cuban youth they said only after revolution we were getting access to these beautiful beaches this is what revolution gave them we in our country even today encounter racial religious and ethnic differences and of course what had happened in different parts of our country ethnic cleansing racial genocide and we remember the so-called superpower just 80 miles away from Cuban shore in that country few years ago a movement started what was the title of that movement black lives matter so Cuba so Cuba shows us a different experience I don't want to speak about how they eradicated illiteracy how health is a fundamental right in Cuba how the entire world found invisible viruses of COVID-19 how to deal with that situation it was Cuba we showed the world how such a situation of a pandemic can be addressed and over 50 countries the health workers of Cuba went for dealing with the pandemic situation of COVID-19 notwithstanding blockade they have developed five vaccines against COVID-19 so Cuba is an inspiring model to the world I apologize to comrade for the very hectic and physically demanding programs we have scheduled in different parts of the country what Dr. Aleida secretly told me with her permission I am going to divulge openly by climbing up she told me I want to kill you then I said I am already dead therefore you don't have to kill me but comrade a leader and Professor Estefina would understand that though we have taken you around the country and we have organized programs to extend solidarity with Cuba it's actually an occasion to brief with Kita and many other great fighters and share today is the most outstanding anti-imbelish fighter and symbol and the greatest martyr of all times therefore your presence here in spurs us we continue to stand in solidarity with you and the democratic and progressive mind the people of the world are always with Cuba with these few words I conclude my very brief observations now I request I'm best to speak now in the list comrade Alejandro Simancas the respected ambassador of Cuba would make make a very brief intervention good afternoon dear Conrad namaskar for everybody my dear Conrad Sitaran Yashuri, Conrad Raya, my dear Conrad baby all of you who have been always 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 together with us this is a special moment because we have the opportunity to have together with us here today the daughter and the granddaughter of Che Guevara, Aleida and Estefania and thanks to the KR Gauri Amma Foundation they have come to India and they have been in different cities expressing together with you with all the Indian comrades in in different Indian cities and in Indian states the deep feeling of friendship and solidarity between Cuba and India that solidarity that friendship really is at the core of the bilateral relationship between Cuba and India and that feeling of friendship solidarity of course make us stronger and we are deeply thankful for that today we are celebrating also the 64th anniversary of the Cuban revolution and also the 63th anniversary of the bilateral relationship between Cuba and India and it is important to celebrate Che Guevara because Che Guevara is not only the symbol leader the symbol of the fighting against the injustice against the injustice against the oppression against the imperialism Che Guevara is also a very fundamental symbol in our bilateral relationship Che Guevara was the first who visited India in June 1959 and he planted the sea of friendship and solidarity and cooperation and the dialogue today when we enjoy an excellent relationship between the Indian government and the Indian people we owe a lot to that moment when Che Guevara visited India when he visited Delhi and Kolkata it was a historical moment and after that of course we have built little by little brick by brick we have been consolidating those feelings of friendship and solidarity but Che Guevara of course he said when we talk about our bilateral relationship it's impossible not to mention the fundamental role that he played and also when we talk about our bilateral relationship it's impossible not to mention the huge contribution that all of you the Communist Party Marxists of India and the Communist Parties and the all different left and communist forces in India has put in our bilateral relationship for more than 60 years without that important contribution or bilateral relationship of course we'd be different because it will lack of that sincere crystalline feeling of solidarity and friendship and we would like to express our deep, deep gratitude to all of you who are here the leadership of both parties, the leadership and all the members of the National Committee of Solidarity with Cuba and many many other comrades who for more than 60 years have been together with us and all of them they have contributed so strong in our bilateral relationship many of them are not here among us right now but we would like to recognize them so in this occasion I would like to give a very small and modest token of appreciation to Comrade Emei Baby as a coordinator of the National Committee of Solidarity with Cuba which and through him to extend this expression of gratitude to all of you and of course to the comrades Sitaran Yashuri and Raya I think we should go here thank you thank you thank you thank you thank you yeah ok so about Cuba you know my country for more than 60 year has been on the different aggressions from the United States Imperialism particularly the last 2-3 years has been very tough for us because we had to face two big pandemics the first one the pandemic of the kovit we already destroy we already face it through the effort of our scientists at the effort of our public health system which created for kovit vaccine and the second pandemic of course is this bigger one is more destructive and it's the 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 interest of hegemony from united states which is expressed through the the commercial economic and financial blockade which is expressed through a huge machinery of disinformation diversion financing different internal group is cuba all this has been together during the last two three years and the only way the only way to face that of course we internally in cuba the cuban people for more than 60 years have shown the resistance and we will continue resisting but the only way to face that internationally is with the solidarity that's why the solidarity of india is fundamental for us and the solidarity of all of you has been a fundamental for us and it gave us the necessary energy to continue together to continue together with you to keep alive the spirits and the values and the principles of chequevara which are the values that unite us the fights against the imperial the fight against the injustice in the world no matter they are committed the war for a better world for everybody for everybody for everybody which is absolutely possible these are the principles and the values that unite us and for which we are fighting and the solidarity and the friendship that we share together and that make us strong so we would like to reaffirm here again our full full committed commitment to continue together working together in order to reinforce that feeling of friendship solidarity cooperation and to continue working together with the different forces and of course with the national committee of solidarity with cuba in order to this way to reinforce and to affect those values and also to affect the friendship between cuba and india so thank you very much dagneva jay bharat jay cuba jay chequevara thank you साथियों अब हमारे मंच पे जो दो अठीदी आना चाहिए हो अब आशुके हैं करें को सिधार दवरद राजन को मैं परिशे करने सिधार्द वर्दराजन जी जो एडिटर वायर का है और प्रोफेसर नंदिता नाराएन जो दूता की भूतवर अजिक्ष रही थी वो भी आ चुकी है अब कॉम्रेट सितारा मेचुरी महासचिव कम्मुनिस्ट पाटी आफ इंडिया मार्क्सिस्ट को मैं विंटी करूंगा व को आके अपने बात रकें । कम्मुनिस्ट अलेदा गेवरा अध्या को में राइंडिया अलेदा को आपको आपको इंडिया all the distinguished leaders of the political parties who are here Comrade Rajah, Comrade Dipang Kapaticharya, Comrade Manuja of Cuba के साथ एक जुटता है तो Comrade आई जाता है of course Comrade Baby Siddhartha Vardarajan, Nanditra Narayan and all the other leaders on the dais and of course Sonia Gupta who is as old as me in going to Cuba and expressing solidarity with Cuba and all of us here well first of all it's a wonderful feeling to welcome Comrade Alajda here once again to India and in fact we have been welcoming her going back to quarter of a century and every time she comes she creates a sort of an atmosphere which is full of enthusiasm for the younger generation and many of us through various generations have been through that so we're very happy and thank you very much for having accepted the invitation of the Cuba solidarity committee and come to India I've been reminded to speak in Hindi but I've been reminded to speak in Hindi but I've been reminded to speak in Hindi but I'm so okay with you I have a great idea today बात हुई उनमें से कि उनके सिगार के अंदर वो जो है जहर फैराजे की कोशिश कर रहे थे वज़े से फिदिल कास्तरों ने सिगार पीना छोड़ दिया वह अच्छी बात रही वह तो जो लेकिन लेकिन इन सवी साजिशों की बावजूद क्यूबा डटके ही रही है और मु कादूरी के लिए उनके करांतिगारी प्रत्वद्दता के लिए और उनकी जो कमिट्मेंट है आपके एक मानव मुक्ति के लिए जो माक्सवाद लेजिनबाद की बुनिया दी सिध्धान्तिक समझ जो है उसके साथ जो उनकी जो कमिट्मेंट जो रही है उसी को लाल सलाम न बहुत बड़ा हमारे लिए एक स्थम्ब रहा है, हमारे संगर्शों को आगे ले जाने के लिए, पहली बात, एक जुटता का मतलब यह नहीं कि हम उनको मदद करना चाहते हैं, उनके लिए हम जो है, मदबूत करना चाहते हैं क्यूबा को, बिल्कुल है, वो तो ही है, लेकिन स साथ ये भी पकट करना चाहते हैं कि क्यूबा का चिलते वे हमारी देश के अंदर, हमारी ताकत, हमारे सोशन की किलाव लड़ने की वो बढ़ती है, और एक जुटता का मतलब है कि देश के अंदर हमारा संकल्प, हमारे देश के अंदर संगर्शों को और तेज करना है, उसक रुजान जो रही है दुनिया के अंदर अमेरिकन सामराजवाद के खिलाब और जिस सरीके से वो अमेरिकन दुनिया के आने से पहले सबसे बड़ी योगदान आज के दिन इस दुनिया के अंदर जो दादागिरी अपना अमेरिकन सामराजवाद जो अपने चलाना चाहती है जो दुनिया के उपर जो कब्जा मजबूत करना चाहती है उस कब्जे का मुकाबला करने के लिए सबसे बड़ा खेतर अगर दुनिया के अंदर कई है वो है लाटन अमेरिका और लाटन अमेरिका के अंदर क्यूबा का क्रांटी सबसे बड़ी प्रेरुना है वहां पर बाकि सब मुलकों के लिए और ये क्रांटी का जो इंस्पिरेशन उनके लिए क्यूबा भी जो लेता रहा है और वो है समन बॉलिवार से जो 18-19 वी शताबदी के जो बिल्टरी कमांडर रहे थे जिन्होंने उस समय स्पैनिश समराजवाद के खिलाब बड़ी संगर्श करके इन मुलकों की मुक्ति के लिए आजादी के लिए पहले ना सिर्फ आजादी तक्सीमित लेकिन वहां के हर इनसान की मुक्ति के लिए वो जिस तरीके से वहां पर जो संगर्श रही है उसलिए वहां से लेकर बुलिवारियन रिवल्यूशन के रामसी जो प्रेरना जो क्यूबन रिवल्यूशन का भी रहा और उसी के चलते वे वहां पर उन सभी मुलकों में वेन्यूशन हो पेरू हो एकुडॉर हो मेक्सिको हो बुलिविया खुद हो इन सभी मुलकों में आज अगर वामपंती आंदुरन मदबूत है और चुनावे जीत कर वामपंती ताकते चुनावे जीत कर सरकारे बनाती है तो उसके लिए सबसे बड़ी प्रेरना और सबसे बड़ी ताकत आज लाटिन अमेरिका के मतलब खेतर के अंदर सबसे बड़ी ताकत क्यूबा है और क्यूबा के वज़े से आज अमेरिके इंसाम राजवात के सामने मकाबला के लिए यहां के लोग जो है डटकर खड़े हैं और वो दुनिया के अंदर जो संतुलन है जो वर्क संतुलन है जो सोशन को और मश्बूत करने चाहती है उस संतुलन को कमजोर करने वाली बात है सो क्यूबा के साथ एक जुटता का मतलब आज हमारी एंटी इंपेरिलिजम के लिए सामराजवादी विरोधी आंदोलन के लिए दुनिया के अंदर जो उनकी जो कोट्रिब्यूशन रही है और उनके दुटता के साथ जो वो खड़े हैं उसके वज़े से जो असर जो हो रहा ह उसका हम ना सिर्फ स्वीकार करना लेकिन उसके लिए क्यूबा को सलामी देना ये हमारी एक जुटता का मतलब तीसरा आज दुनिया के अंदर जिस तरीके से एक किसम की ये सामराजवाद अमेरिकन सामराजवाद के नेत्रित में पूरा दुनिया के उपर जो है ये कबजे को और मश्बूत करने की जो कोशिश आज जो युद जो हो रहा है युकरेन युकरेन के अंदर ये युद रश अश्या के बीश और वो उस खर्वो खर्वो डॉलर कर फैदा करके की कोशिश क्या है कि इसके चलते वे दुनिया के अपर अमेरिकन समराजवात के कब्जा जो है और मजबूत हो आज पूरे दुनिया के अंदर हमारी क्षेतर में एश्या पैसिफिक के जोन में दो तिहाई अ इप्लॉइमेंट आज यहां पे हुआ है यानि इस पूरे इलाके के अंदर जो अपने हुकम अपनी जारागीरी के तरह लियाने की कोशिश कर रहे हैं उनकी अमेरिकन हिजमनी को मद्बूत करने की जो कोशिश जो हो रही है उसके चलते हुए और चीन को दरके नार करके वह हां पर समाजबादी चीन को दरके नार करके उसको जो है कमजोर करने के जो साजशे जो है इन सभी साजशे जो दुनिया के पैमाने पर जो चुल रही हैं और इसी के साथ साथ आज खाड़ी के देशों के अंदर आज भी सिरिया के अंदर आज भी वाके वाकिव मुलकों के और मुख्य रूप से जिस तरीके से इसरेल में पलिस्तिनियों के खिलाफ ये जो नई सरकार जो आई सबसे ज्यादा दक्षिन बंती सरकार जो आज फिर से नेतनियाहू के नेतरित में जो आई याने पिछले एक इस जनवरी के बीस दिन में जनवरी के पहले बीस दिन में उन समराजवाद दुनिया में यानि मानव अधिकारों के खिलाफ जाना है या मानव उसलों के खिलाफ जाना है इनसानियत के खिलाफ जाना है जो समराजवाद का जो चरित है इस चरित के खिलाफ आज अगर संगच करने वाली ताकत को प्रेरना देती है तो वो है क्यूबा क्यू मुथबूत करने के लिए हम एक जुर्टवा के साथ और इसलिए कियुबा के साथ दनेवाद नहीं प्रांतिकारी सीजाम ही देते है क्युबा को आप खड़े रहे हैं उसलिए हमारी प्रांतिकारी स्लाम वो है असली मतलब एक जुटा का और आज फैनली भारत और क्यूबा के बीच में याद है उन्हें पांच मिन्ट का ताइम दिया शाद बेवी ने आद लेके ने भारत और क्यूबा के बीच में बहुत गनिस संबंद रहे थे फैले लीच में पर आण के बीच में आढ है फैनले संबंद Woahmi āffic क्यात on झाल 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 तो अच्छा लगता है एक तरफ, कि मैं जब देखती हूँ कि छे इतने सारे लोगों में बठके बढ़ चुके हैं यहां इस प्लाटफॉर्म पे जिन लोगों ने अभी तक मेरे सारे कॉम्रेंस ने जो बात रखी है उसमें ब्लोकेट की बात मुखे रही है और यहां ब्लोकेट की बात करना भी सरल है लेकिन ब्लोकेट में जीना एक दूस्री चीज़े यहां पुर्म पुर्ण बात क्यों लोगों में आपको एक सरल सा उधारन दूँगे तकि आप समझें कि हम इस ब्लोकेट के खिलाफ क्यो जंग कर रहे हैं जुर्मेंके उस्द्धी के घपको एंयड ए polít fridge आप थांयगे लेकि क्काछ बाधेम इसने कुख अन्हतर एंधेले वकत्ध का बिक बात्य झाले बखत पया कि अने लिए लगा कि ए्थाएंट बीक अविगा कि लिए कर दो अजसे लिए है उड़ा लग फिस Goodman कि एक नृट वह लूग्प चुबा जसकानी कि लिए लिए लुग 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 लगा कि लिए अवार लिए लुग लगा पॉर्के सि ए्टाओ सुनिड़ टेक्ता उने एंप्रेसा के बेंडिया कुबा डिरेक्तमें तुम मेडिकमेंट के तेंगा अलग के वर कुबा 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 को बेच रही है तो उसके उपर कई मिलियन, कई करोर रुपयों का हर जाना उसको पे करना पड़ता है और यदि उसको ये पता चल जाता है ये संदे होता है कि ये कंपनी किसी भी तरह का व्यापार के साथ कर रही है जो अमरीका का उसमें एक का उस्मेंछो पुझी जवेशवा है उस्पुझी को वापस बिले सक्ता है दो लिए हमे उसमे दोओ पाने का यही जरिया है कि उसमें चार प्रश्व लिए लिए ओर राक टामरीका बादाना लगा पाए कि इसकाम्पनीने रही चूप घ्र उगा? और ले लिए जब तक ये जब तक ये दबाई लिए उन चार पांच बीच के मध्दे लोगों के भीच से हमारे पास आती है उसका दाम भी फिर ओो चार पांच बार बार बड़ जाता है बनिस पतु उसके कहम उसे सिधा करिते झुज क SARAH अभाण मैंद निचा भूट अछ जुब लिए लो कुबास फ़ लूब व्जेु लिकैन ये गारि वेरं सर्फ एम्वा ना तो वो जो जो उसका गॉन्टी ओगी ओो एक अजीब गरीब गॉन्टी ओोगी ओॉन्टी ओोगी कॉन्टी ओगी ओोगी कॉन्टी ओड़ी ओिए हुगी जियसे की दूद का उद पादन नहीं है लेकिन क्यूबा में सभी बच्चों को एक लिटर प्रती बच्चे को दूद दिया जाता है और इसी तरह से जो बुजोर्ग हैं, जो वृत हैं, हर वृत व्यक्ति के लिए भी एक लिटर दूद मिलता है हर दिन का पर न बदो टीमोज लटू ए्सराओी जイतूड को लिए उसा लेक ले भी एमाने फविश तार्ण distress for लुवध अविर, विज वा बाद वहाँ, लग्योग, लुवधता लुबद वी के लिए, वज ए्या वमें, वी बार्स loneliness को प्वर लो के लिए एनामिसिबल एक विए लीजब एक लुब विए बार भुब बिए एक लाद एक लूभर, का लुब विए लिए लाद लेगा लुब के लोगा लाद करें के कोई दूसरादेश, यजी हमेपने दूद का लुब लुब का लुब आड बेगारी कुब पाउडर्ड मिल्क खरीदने के लिए हमें न्यूजिलेंट जाना पड़ता है अरा इमाइने सुटेदे़्स कुटो कुटा पगार लिए पाउडर्ड बार्को के बाया अनुवा जेलांदा आ बुसकर एसा लेचे अरा ये अनुवान लगाई ये की न्यूजिलेंट से कुबा को के लिए शिप में जो पाउडर्ड बिल्क लाया जाता है उसे उस पाउडर्ड बिल्क कीमत कितना गुना बढ़ जाती है पर इसो नू जो पुर्ड लेकिन ये अभी बाद अनुए है कर लोय कि खो लगा बढ़या इसलीक यहिक बढ़्स आ को बढ़ी ये उशे लों छसे में लूगाोवन गी धो ये अटर्फड बिलक बढ़्सान जो खता है वो जब क्यूब के पॉर्ट पे आता है तो उसको मना ही है कि अगले छे महिने तक वो अमरीका के किसी पॉर्ट पे फिर नहीं जा सकता है तो जो जाहाज का जो ओनर है वो मालिक कियुब के लुर पुले सरे कि कुछ उ लुर्ट वियू कोछ एग उस्को मालिका यो कुछ आ, झाइन एक शो घुण कमालोकी कि दो जाता है अल़के उतला है कि लुर्ट नहीं टे प्सकतुम के लोकी चाही, कर दो कि लुट आ व Cannon ब बांगे हैं और बिल्कुल अमपन्वीर है वो दुट लंप ब मुझेर ये लुट कर दोंच हैं जिनौ रट रोग्प जटे कि लेकिन इंसाच सालो में, क्रांती के इंसाच सालो में. वे लिएकोट से लोग रहे हैं जिनोने इस ब्लोकेट को तोड़ा है प्यम्क robbery मेरा बॉह बॉब भेंट ओर ए्या को फरोसे एलोगों क्यों जाहर, एलोगों की और कोई जी हम बादर करते हैं और इसलिए विन की जुलिदायशना नियुदा भी हम बादर करते हैं और इसलिए झालियं जा थलिधा सोवगलसािया कुन कुन मुछ ओरो को नी ये Lord करते हैं वी सेलिए हमे दलिदाः है । 뚜्जदा करते हैं क्योंकि मानव जटिक को एक चीज जचिक जचिक नची को एक चीज जो सीखनी चाहिए वो यह है कि जब प्दिक हम पाया है उसका हम पापस भी दे सकें य झ्ड़ के ये जच्छ को ये जचिक बड़ की जचाने ये सीख अची अची जटनी है और विसले हैं नात ऑंतों हुद निल्मुर्ड अवान उन्हार दिल्मुर्ड आजारूर्छ दॉत लुद। ले खिते हैं की अयुद ओितने सारे रॉक्तर, यग यहें यहें, जग चाहन यहाँ जाते हैं वोच स् बूच्ची वरा रुटिवरा व गाड्तिका कीका चिंपावारी चिंप एकॉता मेल्ति है उनके ले तूवेवा ले वहातकून सॉभ बहुत कीम्टी चीजे लेकिन उसे विजादा कीम्टी उस वेक्टि के ली है योटे यह जढ़ ये लिया है बिद गजब दोसल कमो कमीला लुणक बुदार ला ओिरा ला भूल झाल भूला बेखर ला बीच अंगरा ला धिला दिदा मैं भोगी नी भूल सकती कि वो अंगोला के वो बच्चे एो बच्चे किस मुझरा झाल आखरों पर दोलदे देहिता हुता है कि मैं उनकी हेल्थ के लिए उनकी स्वास्त के लिए कुछ कर रही हौु आखिवा रजा पर एंप दो प्हुता है पुरी न हुआ रिड़कुलोससे पीरिग पचे थे उनकी बीच्छ में काम कर रही थी यो कि लिभने है कि ऑनिना खुल से υदा कि artनी और कि अ कि क Caitlin मिली की और कि ऒुलawia कि वां मेंगी ी लुई जीर्णine रा magg al मिली है टो लो जो शॉल भूम बांत के लाती थी वो शॉल भू आपको दे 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 ताकि मैं उसको बच्चे को पीछ में बांत के एक उसको पूस्पितल का चक्टर लगाओ़। जैंसों अजैंसों अगा दे लात वात से बड़ी कुछी मिलती थी कि वो जो मुझे शक्ति दे रहा था कि जो आने वाला दिन था उसमें मैं पूरी अच्छी तरह से काम कर सकूँ वो शक्ति मैं उससे पा रही थी अंगोला में बताई वो दो साल बहुत मुश्किल थी मैं किसी धर्म प्रथा में विश्वास नहीं रखती हूँ लेकिन अंगोला के बाद तो कोई मुझे धर्म की बातना करे क्योंकि यदी हमसे उपर कोई आत्म हैं, हमसे बड़ी कोई आत्म हैं, तो वो बड़ी नसल्वादी आत्म हैं लेकिन विएले को मेदको प्रफ मैंदकोडना वाट्रा ओ rocking लोन इजिए हूँ प्रफे जी नस जमेदाधी नसमेदारी को आने।ी टुट्तीरित ऑ और फिर हम पूछने लगते हैं अपने आप से कि एक बच्चा सिर्फ इसलिए मौत के मुह में धकेला जा रहा है क्योंकि उसको वो दबाई नहीं मिल रही है और वो दबाई इसलिए नहीं मिल रही है कि वो इस धर्ती के एक खास हिस्से में उसने जन लिया है फिर वो दौना बहुत बचशने अवीत्ता को चित को बदा नहीं में जो रहा है आ लेकर कि यह जो लो लगते और प्रोन नहीं में वो पपतने याभinta को प्रती बच्छने लगत बनता है के ब्हुत थ्जिएवर और भगते के सक्टे हो अज बसके चिर एलिबता को नही बदाल सके झाम के थाऴ यही हमें फिरitt एलिखन को उरूज दोटी एलिखन झाम क् नॉर kelu उनिधन कोशे लालिखन उर प्रिया कशे क्या एलिखन लै जक उलिखन कोशे लालिखन में वो उता है । प्रों को लोग्राम उसा उनिदा लिकिन ये एक्ता किस तरह से बनाई जाए है है उना पालावरी टा पेक्टेना कि से उल्विदा सेंप्र कि हमेशा भुला दिया जाता है कि इस ल्रेस्पेटो आल से उमानों और वो है बानाव जाती के प्रती आदर तौल से भुल स्बख्ता ऊसागता है जिसलगी एതंगे हम स्जवी एक्ती बार मैं भरम उसाण्भी बार बिवदा है पको प्लों उसाण्ग प्भुल इसाण्ध किस प्रता है एलग हो सक्तिये एलिजिब एलग हो सक्तिये एलिजिया और तो जैसी ही रा सब्बिर धे सब्फर देह और तो सब्जिआ형 जीजआना बीजा लॉ़रा है आल्क वालifen चको बार prepared In the basic way, we are all the igual but not together. And think everyone has three to four doctorate in the university, even if there are many people who have three or four PhDs. पोदें से परसोना सावी बहुती ज्यानी हो सकते हैं पर इसा परसोना टेंडर का पंडर आक उच्छार अजनी तभी बनेगा जब उनने जब पने जंता की आवाज वासनले का झाल जा सकत्वा मैं पस्ट हाएला को मैं यसमाजिक फसत्वानता है मह tabला क有 मेरा को जाक्न eran दिक है क्या स्वीम है कैन अजूलो whip गुब सुछरकな सुछ और ऑब सब्सक्राघूरू वंतन चऴदी उस संदी जब आन किई set up था कर दो बाद सुन्य विए इसो दिखिन कि जब कि परफ गचे जब के कॉनन क्योंको उने अपने स्वरी कार्ण गर्प्रोप्य करनी काम्ट व्योंकू स्क्राब और सिनो कोम अमयरो और फगे प्लाद प्हां अंगे घुन को एंुन को पूदू से जयून को और्यों तर जै प्रिच्वर बंडरो कॉन को और च्राहर दो का गला है लू है प्हादर दो एंद ग्री घ्र, किसान है तर्बादस्टे नित्सिंदूरक का राद पर कि येन के कांब को आढ़र करना हुआ जू जब जूह आगर चारागा कि ब मैं कारते, छशने हुआ के लुछ एने कारतो कि झाम, कुन दे लुटिमो अननु 붙ता मैं, कारता कि तब हुआ कारती है कानगा बचय थें साल में और एंपको नप्कड़ कानी क premi attaching हुआ कि विर्विर अगा कि मैं डिई हमारी दोरो गया हुए्या है। आज पता हुए्या हुए्या छिजर का तर्ड़ मैं buyer click का कि आजा प्या वे वह और छिए्या है कि Gu kon व कि छोमे प्हाद कहिम की आखो तद szyAnyग कि इसके, ज Delhi, कि एंअ का इसकीम हरा हैं आखाफ हैं छिंत निया कि उतैंघ ए्सकाली में भेल लिबिद आखो आती घर्मेद दि ले लिख दी कि उलै foundations जैँ अडं마स्तर आशियन नाशिया टियो कि अखियो ने लेकम गयों कि अगवू आपकाछी आपकॉद अगई हुआ है पार्ट और अगवदा दुर में आपक नीड़ा है इनकर ने सस्ट पर घ्ट रहेा है वहां कि वह यहां पे जो यह प्लिक उटल ए लोगकाछी ने तो ख एंवोर पतायों से बात करने के बात मुछह कैंब कि मुझे टुलिवी के पारे में कुछ नय football ह einen मुछे बात कि लिगी सबस्क्षरि के बारे में कोई के पारे कि मुछे चियो बारे सी अध्य है टुबुर्ण, इंढे लिए एंजला के लिव export जो ए phải हु耓च बार बेजिजर कसरा फ़ेय्वाम कोई संौनी है बादस को आपकि हुआ ये एल जो इननने प्जित्वार को चे ले लोड बो कि झां Kill오 को बे precisely को उड आनने डिम्हेर ने. acted in 2000 Daddy Georg वो भेको क्यू लागता है किकुबा में हम से नब्वे मील की दूरी पे दुटनिया की सबसे बड़ी की बली शक्ति और फिर भी हम उसका सा मुकाबला कर पाते हैं क्यूं नू समू लाओरे कि निवन ओरो प्वेपलो दूरी है की हम jeुद रदूनी अबस्सकुश्ट Eli गया की कुछ बהरे बाइी कुछ बह婚ितार है युद विया एंप वे यूनीू औरॉम माया लगन क्लम 22 सभ्ट कंभ फुई रखनीकूर जो यानता एक जूझत है उसको कोई नहीं में सकता विधिवसे क überzeugी बदो के हैं पैंक आजी में बदो कोई पार झालacre लॉदो कैं llICOort दो की ने कि इ्क वु छूने के लूबो और हम कहते हैं कि वो जनता जिसने की शत्र उठा लिये हैं उसको कभी नहीं जुकाया जा सकेगा हमने हतियार उठाए हैं शांती के लिए शांती बहुत जरूरी चीज है kit बंदाओ मनो कोब्स ओन देसा लो ठो, जो जविएक विवज न्यूद बोग हो सकता नहां जी सकते हैं तरो नओी नदी निस्त मुंड बूदी आग्र आग्रदी और लॉ फो कभी शत्य यहीं नहीं प्योदी से नहीं है अब लूफ झूप मैं बंहें के य हुआ के पिना कानस व जब भी टॉप टो के हैं परो तदवाँब बान्ट यह वाँ प्दूब लाँ के लीकान वेकिन मैं बंदूग चलना भी वसीतर से जांतियू जेश्ट एसके पहले लो एक एंग बन्चुका है नो करेमों लागरा प्रोनों से प्रोनों से ब्रोनाग भी बेर्टाद इसोबराद इसोबरानिया सिं बड़ देरा इंड़ इंड़ें लागरा इंड़ेंचा लेकिन हम मुटी और वो नेकित अब बात नहीं कर सकते वो बहुत तेज और स्ट्रोंग होनी चाहिए किन वेंचियो अल इंपरियो बितानिको किस्ने बृतिश एंपर को खतन किया उन हम्रे एक वेक्तिने उन मुझर उन पूबलो ये एक बेश की जंताने उसे ला विक्तोरिया देल पूबलो इंड़ ये जो जीत थी ये किसी एक वेक्ति की नहीं थी ये जीत थी भारत के लोगों की उनसे उसे उसे नो पूबलो बिदार के तिने ला फूरसा सुफिए परा कांभिया ला रालिदा इसी चीस से आपको ये यादाएगा कि हमे बदलाव लाने की शक्ति हमे मेरे पता जितने साल जीए बहुत कम साल जीए लेकि उनके द्वारा जो रचनाय जोने अपनी छोडिया जोने जो लिखा है वो काफी कुछ है और विखले इन दिनों मुझे उस लेखन की शक्ति का हिसास हुआ है छे गेवारा रॉम्प फ्रोंटरास छे गेवारा सभी सरहतों को तोड़ते हैं वो सिर्फ हमारे नही है वो हम सबके हैं लुत साथ कुबाओर उसल्वियो कुबान मिलो कर दो लूड़ियो कियूबाके बहुत बड़े लेक गायक है तो एक विस जीत में वो कहते है कि एक मानव जब जब एक जान जाती है तो उस पह दर्द होता है चुछा बीक्तियों के लिए अन्सु भाहने चाहिए, लेक टुक्ति साथ, एक जीवन्त शक्ति के साथ कि दिन लोल और बार, को या कि दुपका दाद करना ब्रा मुष्कल रखना ब्रामुचल है वूल माज नम्रे ला ला अन्वर गुऌ दिरा आलो से ल्या माज लाद कि लिए को व्ट गुपसील लोसित का नाम है राईफल के उपर रा क्वाक्द वोल Silvio Rodríguez, हमारे बीचा बनाहें, इतो हो सकता मुच्च पेको जुर्माना दाल दो The silence of the world will be prepared by God, the word that will be said, in memory will be the explosion. The man of this century was lost there, his name and name are Fusil vs Fusil. The wind broke down the surface of the wind to the south and on the first cross, the truth wakes up. The truth is, all the world tercero va a enterrar su dolor. Con granizo de plomo hará su agujero de honor, su canción llorará su luto de hombre y de animal, y en vez de lágrimas echar, con plomo llorará. Se alzará el hombre de la tumba al sol, su nombre se repartirá. Fusil contra fusil, fusil contra fusil. Fusil contra fusil. Fusil contra fusil. Fusil contra fusil. Puesil contra fusil. में लाल चेड़ीола, पिछवा कर दोंजेे, कि शनननryw बिनना, कि अकेड़ी खिलाप, कि णिनने, कि इननन expressed ताम नेई क्ार्दान जा आराँ आराहन एरन डेसा पिसस्ते लादनरा, कि यहों सब्सक्झेरा Chõffa कि वि HARRIS करिण विज उने सand्वाफ जराHण करें थ्छार माय हो रहा हो औरे । जराहा हो लूओे . कुम्रेट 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 कर् le अच्छे और जो पिछले करिकी दिनों से खारत के अलग अलग शेर्थ खबर मिलती रही हम सब के लिए एक बहुत जरूरी बहुत अच्छी ख़बर एक उम्मिदों के साथ और बहुत प्यार के साथ आपका ये दौरा हमारे बीच में जबर्दस्त उरजा का संचार किया है और इसके लिये हम शुक्रियादा करेंगे वर बहुत ये ये विये हुआ थे व्रूंट थे च्प्रे जरूंद ओरूंगराती उप्तर विच्छी तरश नहीं हो सकता है So I will only request you, please keep coming back to India again and again, we will be waiting for you. बीच में, सैनिटेशन वर्केस के बीच में, उन यूनियन के निताओं ने खबर दी कि कॉम्रेड हमारे शहर में वह आई थी और हम लोग मिले और हमने एक मेमेंटो दिया है। मैं इंडियन स्टेश्टिकल इंस्टिटूट का प्रोड़क्ट हूँ, अर्ली एटीज में जब हम वहाँ पढ़ते थे, तो हमारे बीच में हमेशा ये चर्चा रहती थी कि चेग वगरा कभी आये थे इंडियन स्टेश्टिकल इंस्टिटूट में, और अभी हमने फेस्बु आज दो तरपर हमारे बीच में सवाल है, एक तो जरूर क्यूबा के साथ एक जूटता, क्यूबा एक चोटा सा देश, लेकिन जिस हिम्मत और बहादूरी के साथ, जिस संकल्पा और सफलता के साथ, इतने दशकों से, अमरिकी समराजवाद से लोहा ले रहा है, और टिका हुआ है, वो दुनिया भर के सामराजवाद बिरोधी, आजादी चाहने वाले, लोकतंत्र चाहने वाले, समाजबाद चाहने वाले, लोगों के लिए उर्जा का स्रोत है, तो निश्चित तोर पर, आज हमारे देश में, जो सरकार है, वहां क्यूबा की बात नहीं होती, हमा उस सवाल पर हमने वोट किया, कम से कम हमारे इस निजाम को भी यह हिम्मत नहीं हुई, कि ब्रजील की तरह और यूकरेन की तरह इस सवाल पर अबस्टेन करते, या अमरिका और इसरायल की तरह इस सवाल पर बिरोध में खड़े रहते, लेकिन यह जो समर्थन है, वो शनीती को बदलने के लिए, आज 24 तारिक है, 26 तारिक हम गंतंत्र दिवस मनाएंगे, लेकिन हमारे बीच में अभी जिस तरह से अलेदा ने अपने भाशन के समापन में उन्होंने किया, हमें याद दिलाया, कि हिंदोस्तान की आजादी, इतने लोगों की लंबी लड़ाई से मिली आजादी, और उसी लंबी लड़ाई से मिला सम्विधान, जिसने ये अलान किया था कि we the people of India, तो 26 तारिक हम मनाएंगे, हमारे लिए आज ही 26 तारिक है, और आप हमारे बीच में गेस्ट बन करके आए हैं, तो आजादी के अंदुलन के पूरी भावना के साथ, और इस हमारे गंतंत्र के जो सम्विधान का संकल्प है, उसके साथ हम कियुबा के साथ खड़े हैं, खड़े थे और खड़े रहेंगे, यह हम बिल्कुल कहना चाहते हैं, लेकिन हम जब ज़्यादा तर लोग हम जो यहां आए हैं, हम लालजजंडे वाले हैं, और लालजजंड लोगों को बिल्कुल ये लग रहा है कि ये पुजी बाद अब चलने वाला बिल्कुल नहीं है। इस COVID के दौर ने इसको और खुल करके दुनिया भर में इसको साबित किया है, स्थापित किया है, कि जहां तमाम बिक्सित पुजीबादी देशों में भी आक्सिजन नहीं मिला और COVID के दौर में लोगों को मौत के घाट उतार दिया गया, तो पुजीबाद वो मौत का कारोबार करता है, लेकिन लोगों की जिन्दगी की गारंटी नहीं कर सकता, आज जिन्दगी की लड़ाई वो पुजीबाद के खिलाब एक समाजबाद के तलाश में आगे बढ़ रही है, एक जमाना था जब कहा जाता था कि पुजीबाद का मतल पुजीबाद में कहीं ट्रम्प, कहीं अर्दोगन, कहीं बलसोनारो और हमारे देश में हमारे नरेंद्र मोदी जैसे नेता सामने आ रहे हैं, यह ऐसे नेता आ रहे हैं, बड़े मुश्किल से अगर लोगों को उनसे छुटकरा भी मिलता है, तो यह सत्ता छोड़ करके जान लोग पूरे वहां के जनता का जनाधेश उसका अपमान कर रहे हैं, तो आज लोगतंत्र के लिए हमें उस पुजीबाद के खिलाप लड़ना है, आज पुजीबाद ने पुरे दुनिया को, आप लोगतंत्र की बाद तो छोड़िये, पूरे प्रकिती को, परियाबरन को, बिनाश के कगार पर खड़ा कर दिया है, आज दुनिया ये समझ रही है, कि अगर हमें इस परियाबरन की रक्षा करनी है, इस प्रकिती की रक्षा करनी है, तो हमें इस पुजीबाद के रास्ते से कहीं बाहर जाना होगा, तो ऐसे दौर में जहां पुजीबाद का मतलब है संकट जहां पूजीबाद का मतलब है गुलामी जहां पूजीबाद का मतलब है विनाश जहां पूजीबाद का मतलब है तानाशाही वहां चे हमें बताते हैं कि समाजबाद मतलब आजाद ही समाजबाद मतलब विकाज समाजबाद मतलब मानवता समाजबाद मतलब हम सब के लिए बराबरी हम सब के लिए लोगतंत और इसलिए आज के दौर में जहां पूजीबात का संकट दिख रहा है लेकिन समाजबादी विकल्प की एक तलाश है वहां क्यूबा हमारे बीच में एक प्रतीक है एक उदाहरन है सोशलिस्ट इमजिनेशन, सोशलिस्ट इनिशेटिव, सोशलिस्ट कंस्ट्रक्शन, सोशलिस्ट क्वेस्ट उसका एक पिछले साथ साल से पूरी दुनिया को उरजा देने वाला रोशनी देने वाला एक उदाहरन है और इसलिए बिलकुल हम चाहते हैं कि ये उदाहरन और हो और हम सब के बीच में ये समाजबात की उम्मीद समाजबात की सोच समाजबात की तलाश हमें क्यूबा से और उरजा मिले हम इसको तीज कर सके हमारे देश में हमारी बिदेश नीती तो जहां चली गई है वहां अब नॉन अलाइन मुवमेंट नहीं है वहां आज सार्क भी नहीं है दक्षी निशिया की भी बात नहीं है अकेले क्यूबा उसका रहना लैटिन अमेरिका के लिए कितनी बड़ी ताकत है हम सब देख रहे हैं जहां लैटिन अमेरिका ने वो चाहे पचास सल पहले आलेंदे की हत्या उसके बाद उस चिले में एक सबसे नौजवान बा पूरी ताकत पूरे लैटिन अमेरिका के बामपंथियों में लोगतांत्रिक शक्तियों में है यह लौट कर आना हर दमन को जहल लेना यह है क्यूबा उसकी उर्जा उसकी प्रणा और हमारे यहां हमने तो हमारी बिदेश नीती अब हमें सर्क से भी दूर हम चलेगे कोड मे जहां हम अमरिका के साथ हैं जहां हम अस्ट्रेलिया और जपान के साथ हैं और जहां दुनिया के तमाम मुक्ति कामी देशों से आजादी के लिए लड़ने बाले लोगों से समाजबात के लिए लड़ने बाले लोगों से मानुपता के लिए प्रकिती के लिए लड़ने बा कि आपका ये जो दौरा रहा है ये इस कठिन दौर में इस मुश्किल भरे दौर में इस जाड़े के बीच में हम सब के बीच में काफी वुर्जा ले करके एक गर्मी ले करके ये आया है और ये असर रहेगा और हम लोग इसी लड़ाई के जरिये चे और फिदल कास्त्रों की जो विरासत क्यूबा के पास है आपने बिल्कुल सही कहा कि वो पूरे दुनिया की विरासत है ये पूरे दुनिया के लिए हम सब के लिए है साजी विरासत हम हिंदुस्तान में साजी विरासत और साजी शहादत की चर्चा करते हैं अब दुनिया के पैमाने पर भी हम सब की वो साजी विरासत है और हम सब के सामने एक साजा सपना है एक साजा संकल्प है उस सपने को साकार करने के लिए आप हमारे देश में आये हैं आप से बेहद हमें प्रणा मिली है उर्जा मिली है आपका बहुत बहुत धन्दबाद लाल सलाम इंकिलाब जिंदाबाद संस्ट की सदस्ट और राजदा का नेता मनुज्जा का मैं अभी अमतरित कर रहा हूं शुक्रिया साथी एक बहुत बड़ी तादाद में यहां मैंने युवा को देखा और मैं कॉम्रेट एलाइडा को कहना चाहता हूँ मैं कम्यूनिस्ट नहीं हूँ लेकिन चे का मूरीद हूँ और कई लोगों ने मार्क्सिजम से चे तक पहुँचे हम तो चे से मार्क्सिजम पर गए थे ग्राजुएशन में था एक चिठी पढ़ी थी जो कम्रेट चे गोईरा ने बोलिविया जाने से पूर्व कम्रेट फिदेल कास्त्रों को लिखा था अपने पडिवार के बारे में तब मैं कम्रेट अलाइदा को निजांगता नहीं था आज मैंने साक्षाद देखा तो मैं ये भी कहूंगा कि जब कम्रेट सिता राम ये चुरिया जो एनाउंसर थे हमारे मित्र अरून जी उन्होंने कहा कि कम्रेट सॉरी साब कम्रेट कॉपी राइट नहीं है कम्मिनिस्ट पार्टीज का और मैंने तो सदन के अंदर एक दिन कहा था कि दिल से जो भी सामाज को और राजनीत को देखे और दिल चुकी बाए में है तो वो बाम पंती है तो मैं कम्रेटे लेड़ा आपसे ये कहना चाहता हूँ कि चे बिखरे पड़े हैं हिंदुस्तान के समाज में यहां की राजनीत में ना सिर्फ कम्मिनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया CPI, CPM, CPI, ML और कि जितने भी नाम हो हर दल ने एक सिर्फ दक्षिन पंती दलों को छोड़ करके हर दल ने चे गुएरा से ग्रहन किया किसने मोटर सैकल डैरी ना पढ़ी होगी किसने चे कोई कल्ट के रुप में ना देखा हो और जब कोई व्यक्ति उसकी बिचार धारा कल्ट में तबदिल हो जाती है ना तो आप उसको कम्यूनिस्ट पार्टी में महदूद नहीं रख सकते तो ये मैं चे गुएरा के बरक्स ये कहना चाहता था आप आज मेरे कई साथियों ने मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा तीन चार मिनट वैसे भी हिंदुस्तान की पार्लेमेंट ने मुझे ये बता दिया है कि जो बात आप कम लफ़जों में नहीं कह सकते हैं वो बहुत सारे लफ़जों में भी नहीं कह सकते तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि आज आप जिस दौर में आई हैं हिंदुस्तान बहुत गुलाबी सा नहीं है इस हॉल में जो लोगों का जजबा है ये जजबा हिंदुस्तान में नहीं दिख रहा है इस हॉल में जो हमारी एक जूटता है वो इस देश में नहीं दिख रहा है चे लड़ रहे थे पुंजी वाद के करूबर चेहरे से सिक्सटी उप और हम आज वैश्विक पुंजी के साथ दख्षिन पंथी अधिनायक वाद के सबसे करूबर चेहरे के सममिश्रन के साथ लड़ रहे हैं लड़ाई हमारी भी बहुत मुश्किल है और हमारी लड़ाई में कमरेडे लेड़ा मैं यह कहना चाहता हूँ हमारी लड़ाई में एक और नई बीमारी भी आई है मेरी कमीज तुम्हारी कमीज से ज्यादा सफेद है यह जो कमीजों की सफेदी पर हम बाचित कर रहे हैं यह ए अंधे कुवे में रोष्णी का सुराग भी है और रोष्णी का सुराग हर काल में हर काल खंड में हर छण उन्होंने हिंदुस्तान को उस रोष्णी के सुराग ने प्रेड़ना दिये हमारा तो बच्पन वियतनाम क्यूबा फिलिस्तीन हमें तो लगता था कि हम एक ऐसे नाग इस सब्धाब हमारे जो आज के सत्ता वाले लोग है ना वो निर्पेष रही नहीं सकते, उनके अंदर का If done chemistry और उनको किसी के पक्ष में खड़ा होकर देता है और वह पक्ष अकसर वह पक्ष होता है जो जनता का पक्ष नहीं होता है जिसका जंसरोत अभी हाल में मैं कहूँ सदन में मैंने माननीय विदेश मंत्री जी जेनियू के ही है और मतलब जेनियू में अपवाद भी हो सकते हैं तो जेनियू के हैं उनसे मैंने कहा कि साब आप जब बोलते हो तो ऐसा क्यों लगता है कि भारत की विदेशनीती 2014 से पुर्व थी ही नहीं तो वो उसको व्यक्तिगत लेके चले गया उन्होंने कहा गए अगर मनोजी को लगता है को मेरा काम उसे बहतर कर सकते हैं तो ये सोच उनको मुबारक जबकि मेरा मानना सिर्फ इतना है गाजा में गोली बारी हो रही थी गर्मेंट ओफ इंडिया का एक स्टेटमेंट नहीं आया ये पहली बार हुआ गोली बारी गाजा में लगातार चल रही थी तो हमारा देश बहुत बदला है कॉम्रेड एलेडा साथ वाला दशक नहीं हम बहुत गरीब थे अब पांस ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी बननी की और अगर सर पता नहीं कब बनेंगे कैसे बनेंगे लेकिन हमारा समाच्छत विच्छत लोक सरोकार किताब के पन्ने से बाहर है हाश ये पे हैं इस वक्त में शायद मैं समझता हूं कि चे गोएरा और उनकी सोच और मैं दुबारा दोहरा रहा हूं कि जो चीज यूथ के इमाजिनेशन को सबसे ज़्यादा क्याच करती है वो है चे का जजबा और मैं तमाम दोस्तों से आगरा करूँगा अगर वो आपनी चिठी नहीं पढ़ी हो तो आपके जिंदकी की सबसे खूबसूरत चिठी होगी जो उन्होंने फिदिल कास्त्रों को लिखी थी एक उसी तरह की चिठी काल माक्स ने अपने पिता को लिखी थी आप कहिएगा इस मामले मैं थोड़ा चिठी बाज हूँ मैं चिठी बहुत पढ़ता हूँ और शायद इसलिए नहरू से थोड़ी मोहबत है कि वो भी चिठी वाज थे तो एनिवे कामरेड एलेड़ा तो आल माई फ्रेंज और कामरेट्स यूर प्रेजन्स मेंस अलोट तो अलोफ अस तो इंडियन्स अधिस प्रिटिकलर क्रिटिकल जंक्चर जहां हमारे तमाम बड़े नेता लेफ्ट के मौजूद हैं सुभा सावाम से पूछा जाता है कि साहब चौबिस के चुनाओ में क्या होगा नरेंद्र मोधी के सामने आपका चेहरा कौन सा है तो हम चेहरे में उलजके रा गया हैं कामरेड एलेड़ा मुद्दों से अलग हो गया हैं और हम भी सबसे गोरा चित्टा बढ़िया चेहरा ढोनने की लगातार कोशिश करते हैं we must go back to the roots the day we the people of India rise with their issues and we make them rise again that shall be day we shall again say we shall fight we shall win Zindabad Lal Salaam Jain Satiyo Ab my teen mementos have joh present karna chahte hai Professor Chamalala joh Bhagat Singh ki upar ek pictorial kitab hai woh Alaida Guayra aur unka beti joh Estefania Guayra ko dhena chahte hai Chamalala ji you go from this side you go from this side and give it with the जो दूसरा जो मोमेंटो है CPIML दिल्ली पार्टी कमिटी के तरफ से कॉम्रेट देपांकर बटाचारिय जी ने अलाइदा जी अलाइदा और एस्टफानिया को ले देंगे का उनलाइदा जी ने जीन जी घुटी आजा चाहिए आयुका को ले लिवस in कॉम्रेट दिपांकर अब अल इंडिया डिमोक्राटिक विमन्स अससेशिएशन की ओर से एक मेमेंटो कि अब ख़ूल इंडिया डिमोक्राटिक विमन्स अससेशिए अब इंडिया डिमोक्रेट विमन्स अससेशिए thank you thank you comrade thank you comrade baby will make an observation and then come professor nandita naren will make the uh... will speak and conclude the session कुनियोट करूब पुनिय तकारू पुनिय। कुनिय तकारू पुनियद तकारू पुनिय तकारू Thank you. Thank you. Comrade Baby. Dear friends and comrades, we are coming to the end of this solidarity meeting there would be only a lot of thanks which is going to follow here a very interesting exchange has taken place about the term comrade comrade Siddharam referred to Manushtha the first comrade then he said sorry and all that this brought to my memory a very interesting an anecdote which one of the tallest leaders of Indian communist movement comrade EMS Nambudiripad shared with us in one of the meetings most likely comrade Siddharam also was there in a school where freedom movement history was being explained then comrade EMS asked us a question, he asked the teacher do you know where I heard for the first time the word comrade and from whom he could not reply it was like a quiz then he said when he attended the All India Congress session and Pandit Jawarla Nehru addressed the All India Congress session comrade EMS was a delegate there as a member of the Congress Socialist Party comrade EMS heard the word comrade for the first time in an AIC session from the mouth of Pandit Jawarla Nehru now where is I don't want to ask the question Congress and all that where is Congress and all that that question also is we're 11 another interesting aspect is that when Sheguveria visited India India in 1959 Shea had an opportunity to meet Pandit Jawarla Nehru as the Prime Minister of India Shea had closely followed India and government in one meeting said that as a youth once Sheguveria dressed as Mahatma Gandhi Sheguveria used Mahatma Gandhi's dress perhaps it is a it is an information for you and Sheguveria used to very closely read Gandhi and Pandit Jawarla Nehru then if you read a very voluminous biography of Sheguveria written by Lee Joe Anderson it's the life of Sheguveria there he has given some very authoritative account of Shea's meeting with Pandit Jawarla having the food and all that this much I share with you by way of anecdote now over to Nandida Narayanji what of thanks all the और इतनी एलेक्ट्रिफाइंग इवनिंग, खासतोर से कॉम्रेड अलेधा गवारा के वक्तव्य से और जो उन्होंने गीत गाया हमारे सामने, मेरे ख्याल से सब के रॉंक्ते खड़े हो गए, एक जो जजबा हमको अपने अंदर जगाने की जरूरत है, उसका हमें असास यहा सामराज्यवाद के खिलाव भारत खड़ा हो गया था और उसने हराया था उसको, वही सामराज्यवाद चुपके से और सामने आके भी जाहिर होके अभी भी हमारे देश को चला रहा है, जिन ताकतों ने उन सामराज्यवादी ताकतों की मदद की थी, हमारे देश के इंट्र के से लोगों को बाट के और जो समराजवादी ताकतों क्या नया अवतार है चाहे वो WTO हो या World Bank हो या IMF हो या और जैसे ताकतें हैं पूजिवादी उनकी मदद के लिए सारी policies ली जा रही हैं हमारे देश को लूटा जा रहा है किसानों को लूटा जा रहा है अलप संख्यको लकम दिया जा रहा है foreign universities को यहां आके लूट करके हमारे देश की पूंची को बाहर ले जाने के लिए तो यह हमारे देश का जो हाल है जहां पे लोग आवाज उठा रहे हैं वो जेलों में बंद हैं वकील बंद हैं जर्नलिस बंद हैं टीचर बंद हैं स्टूडन्स बंद ह और बहुत तरह लोग जिनने कुछ आवाज भी नहीं उठाई लेकिन सिर्फ क्यूंकि वो किसी समुदाई से हैं क्यूंकि वो दलित हैं क्यूंकि वो आदिवासी हैं क्यूंकि उनके पास शक्ती नहीं है लड़ने की उनको जेलों में बंद कर दिया गया है तो हमारा देश इस वक बिलकुल फैशिजम के कस्प पे खड़ा है और हम अंदर से लड़ने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन वही ताकतें जो लोगों को बाटती हैं उन्होंने लोगों को बाटा हुआ है जहर पहला रही हैं नफरत पहला रही हैं हमें वोई जर्मेनी वाले हाल में लाल सलाम करती हैं हमारे खिसान जिन्होंने बहुत बہ roarी लड़ाई लड़ी थी पिछले दो सालों में वो आपको लाल सलाम कर रहे हैं हमारे जो जो सातियों ने जो नागरिकता कानून जो बिलकुल हमारे अल्पसंib dersंख कि खिलाफ था उनको नागरिक होना भी नहीं मानता था जो लड़ रहे थे उस उस लड़ाई में उनकी तरफ से आपको लाल सलाम हैं बहुत से वो साथी वहां पे जैसे उमर खालेद हैं और भी बहुत साथी हैं सिर्फ आवाज उठाने के लिए वो जेलों में बंद हैं उन साथियों के फैसर जी एंसाइबाबा जो 90% disabled होने के बावजूद सरफ इस वजए से उमर कैद की सजा काट रहे हैं और एक दिन का परोल उनको नहीं मिला है दस साल होने वाले हैं अगले साल हो जाएंगे दस साल क्योंकि उन्होंने आदेवासियों के आवाज के लिए आवाज उठाई ह हमारे ट्राइबिल्स के लिए आवाज उठाई उनके साथ जो नाइन साथी हो रही थी उनके लिए आवाज उठाई ऐसे बहुत सारे साथी हमारे अभी भी जेलों में बंद हैं जूटे चार्जिस उनके खिलाफ लगाए गए हैं उन सब की तरफ से आपको लाल सलाम उन शा में जो एक जाती सा जो प्रता है उसकी वज़े से जो गैर बराबरी रही है उसकी वज़े से जैसे चात्र रोहे तमिला जैसे आत्महत्या करने पर मजबूर हो गए उनकी तरफ से लाल सलाम और नजीब की तरफ से लाल सलाम उनकी आमा की तरफ से लाल सलाम जो कई साल पहले JNU से गाइब हो गया और उसका कोई अता पता आच तक नहीं है इन सब की तरफ से आपको लाल सलाम बहुत सारे लोग ये लड़ाई लड़ रहे हैं आपकी तरफ से जो आया है हमारे पास एक जजबा उसको हम इस्तमाल करके और आगे इस लड़ाई को आगे करेंगे जिस तरह ऐसे globalization के जमाने में ये अटाग जो हमारे पार हमारे उपर आ रहा है वो globalized attack है वो सिर्फ हम हिंदुस्तान में नहीं पूरी दुनिया में चल रहा है इस तरह से एक globalized resistance भी ज़रूरी है और आपके देश को हम आगे रखके inspiration मानके चाहे वो health के मामले में हो चाहे वो शिक्ष हम सब की तरफ से हमारे महमान हमारी अपनी साथी अलेदा गवेरा को लाल सलाम और मैं इसके साथ जो जितने भी साथी आज यहां पे मंच पे बोले उनको उनका में शुक्रिया अदा करना चाहती हूं मुझे यह काम दिया गया है थैंक यू के लिए और इसमें हैं हमारे अपना काम इमानदारी से करने की वज़े से आज के दिन सस्पेंड़ एडूनों सस्पेंशन लिफट वाए कि नहीं अपने उनिवर्स्टी में उसको सस्पेंड कर दिया गया क्योंकि एलेक्शन ऑफिसर बनाएं गई थी वो एक यूनियन के लिए यूनियन के उपर इस तरह स करना चाहती हूं और हमारे अपने साथी मनोज जा जी जो हमारे यूनिवर्स्टी में प्रोफेसर हैं कॉम्रेज मनोज जा को भी मैं शुक्रियादा करना चाहती हूं करना चाहती हूं आप सब को शुक्रियादा करना चाहती हूं और जिन्नों नहीं हाँ पे इसको ओगनाइस किया उनकी तरफ से भी मैं आप सब को शुक्रियादा करना चाहती हूं इसी के साथ ये आज की सभा यहां समाप्त होती है इंकलाब जिन्दाबाद शे गवरा को ला सलाम और क्यूबा को लाल सलाम लड़ेंगे जीतेंगे जीतेंगे आरे स्षी मोझाया हुआया हुेट धुझा भाल फुर यज ऑनके ही जीते न Bluetooth झाल